वर्तमान जीवन शैली वर्शिक्षा प्रणाली के पंडित जयंत पांडे वेद पुरानों की शिक्षा देने की विशेश पहल कर रही है उन्होंने चतिस गड़ के दुर्ग भिलाई में जयंत पांडे गुरुकुल फाउंडेशन की स्थापना की है जिसके माध्यम से वे संस संस्कृत की शिक्षा देंगे साथी योगवध्यान की कक्षाई पे संचालित होगी रोजाना सुबह 6-8 बजे तक योगवध्यान तक शाम 6-8 बजे तक संस्कृत की पाठशाला लगेगी गुरुकुल फाउंडेशन के उदेश्यों को लेकर पंडित जेंत पांडे आज प पुरानिक सभ्यता को भूलते जा रहे हैं लोग वेस्टर्न कल्चर से इतना प्रभावित हैं कि वे अपनी संस्कृति मुल्यों से दूर होते जा रही हैं लोगों में वैदिक शिक्षा को लेकर बहुत सी भ्रातियां हैं और इनी भ्रातियों को दूर करने के लिए हमारा फ पंडिजेंद पंडे ने बताया कि जल्द ही फाउंडेशन द्वारा संस्कृत की ओनलाइन कक्षाएं शुरू की जाएंगी करोना संक्रमन को देखते हुए फिलाल या निर्ने लिया गया है पंडिजेंद पंडे ने बताया कि योग की कक्षाएं भिलाई शहर के अलग-अ कक्षाओं के लिए लिंक साजा किये जाएगा जिसके जरी इच्छुक व्यक्ति इससे जुड़ पाएंगे पंडित पंडे ने बताया कि इन कक्षाओं का देशे लोगों को मानसिक वंशारिक रूप से स्वस्त बनाना है उन्होंने कहा कि कोई भी व्यक्ति रोजाना दो घ देते हैं आप अपने परिवार को देते हैं आप अपने उन पेरेंस को देते हैं जिन्होंने बड़ी महनत से आपको पढ़ाया बढ़ा किया है ये जो प्रक्रिया होती है वाफस करने की प्रक्रिया ये जीमन में बड़ी महत्भूर होती है और यही एक ऐसी प्रक्रिया है क क्यों किया गया है आप हमारी बीच बैठे हमारे पंडिज महराज जहन पंडिजी से वाकित है हमारी एक गर्ब की बात है कि जब हम बात होता है तो जब हमारे शहर के जहन पंडिजी का नाम आता है तो हमारा लिसी नगर्ब से पूछ जाता है एक ऐसे विद्कित उने हिंदुस्तान में लेंडुस्तान के बाहर लेंडना हो यूए सोग वहां आपनी कैसी जगा बनाई अपनी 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 पाने के लिए बल इकन को खिलिक कर हमारी चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें थेन्ने वाद खाएब वेडियर और भी तो आपनी अपनी